जब आपकी फ़ाइल IRCC वाले उठाएँगे, कीप इन माइंड मैं यहाँ पे मेडिकल सबमिट की बात कर रहा हूँ, जीसीकी में अपडेट होने। अब बात कर लेते हैं कि किन स्टूडेंट्स को इससे फ़ायदा होगा और अब नुकसान इसका ये है उन स्टूडेंट्स को अगर AIP time पर मिल जाती है तो उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी।
कि
मार्च महीने में वीएफएस बंद होने के बाद 14 जुलाई को IRCC ने न्यू टू स्टेज प्रोसेस को इंट्रोड्यूस किया था, बट फिर अक्टूबर में इसको बंद भी कर दिया और अनाउंस किया कि अब से कोई भी AIP नहीं आएगा और सारी की सारी जो जैन इनटेक की फाइल्स हैं वो रेगुलरली प्रोसेस होंगी। बट अब जनवरी में फिर से AIP वापस आ गया है, बट कुछ चेंजेस के साथ। स्टार्ट करेंगे कि टू स्टेज प्रोसेस और रेगुलर प्रोसेस में क्या डिफरेंस है, क्या क्या प्रोसेसेस इनमें होती हैं। इसके बाद डिस्कस करेंगे कि किस किस को AIP आएगी और किस किस की फाइल रेगुलरली प्रोसेस होगी। इसके बाद बात करेंगे कि AIP का जो प्रोसेस इन्होंने शुरू दोबारा कर दिया है, इसका स्टूडेंट्स को बेनिफिट होगा या नुकसान होगा। एज ऑलवेज वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाली है, एक भी सेकंड स्किप मत करना और खास करके जनवरी इनटेक वाले स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत जरूरी है। एंड I promise कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका वीजा के रिगार्डिंग एक भी डाउट नहीं रहेगा।
सबसे पहले तो शॉर्ट में आपको ये क्लियर कर दूं कि टू स्टेज प्रोसेस में होता क्या है। I know बहुत सारे लोगों को अभी भी कंफ्यूजन होगी कि टू स्टेज प्रोसेस और रेगुलर प्रोसेस में क्या डिफरेंस है, इन दोनों में क्या क्या प्रोसेसेस होती हैं। तो टू स्टेज प्रोसेस में आपकी फाइल दो स्टेजेस में प्रोसेस होती है। फर्स्ट स्टेज में आपकी एलिजिबिलिटी चेक होती है, जिसमें आपके कॉलेज का एक्सेप्टेंस लेटर, आपके एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स, आईलेट्स, आईटीआर और बाकी डॉक्यूमेंट्स जो आपने फाइल लगाते वक्त सबमिट करवाए थे उनको चेक किया जाता है और चेक किया जाता है कि आप कनाडा के वीज़ा के लिए एलिजिबल हो या नहीं। अगर आप एलिजिबल हो तो आपको AIP दे दी जाती है, जिसका मतलब यही होता है कि आप वीज़ा के लिए एलिजिबल हैं और आपकी फाइल सेकंड स्टेज में चली गई है। सेकंड स्टेज में आपके बायोमेट्रिक्स होते हैं, मेडिकल चेक होता है और अगर किसी डॉक्यूमेंट में कोई चेंजेस है तो उसको दोबारा चेक किया जाता है। अगर आप ये स्टेज क्लियर कर लेते हो तो आपको पासपोर्ट सबमिशन की रिक्वेस्ट आ जाती है और फिर आपका पासपोर्ट स्टैंप होके वीज़ा के साथ आपको मिल जाता है। अब बात करते हैं Regular Visa Process में क्या होता है। रेगुलर प्रोसेस में ये दोनों स्टेजेस एक साथ होती हैं, कोई AIP आपको नहीं आता, सीधा पासपोर्ट सबमिशन की रिक्वेस्ट आती है। इसमें सबसे पहले तो आपके बायोमेट्रिक्स होते हैं। बायोमेट्रिक्स होने के बाद आपका मेडिकल चेक किया जाता है। मेडिकल टेस्ट पास होने के बाद आपकी फाइल वीज़ा एलिजिबिलिटी चेक करने वालों के पास चली जाती है और जब उनके पास चली जाती है तो वो एलिजिबिलिटी आपकी चेक करते हैं और अगर आप वो स्टेज क्लियर कर लेते हो तो आपको पासपोर्ट सबमिशन की रिक्वेस्ट आ जाती है। अब बात कर लेते हैं ये जो न्यू AIP Jan intake के लिए IRCC ने शुरू की है वो किसको आएगी और किसको नहीं आएगी। तीन कंडीशंस हैं जिसकी वजह से आपको AIP आएगी। पहली तो कंडीशन ये है कि आपने जैन इनटेक के लिए अप्लाई किया हो, किसी और इनटेक यानी मई या सितंबर के लिए अगर आपने अप्लाई किया है तो आपको AIP नहीं आएगी।
दूसरी कंडीशन है कि आपने 15 दिसंबर के पहले फाइल सबमिट की हो और आपकी फ़ाइल इनकम्प्लीट हो। इनकम्प्लीट मतलब जब IRCC वाले आपकी फ़ाइल उठाएंगे तब आपके बायोमेट्रिक्स पेंडिंग हो या आपका मेडिकल पेंडिंग हो, इसका मतलब होता है कि आपकी फ़ाइल अभी इनकम्प्लीट है।
कीप इन माइंड, मैं यहाँ पे मेडिकल सबमिट की बात कर रहा हूँ, जीसी की में अपडेट होने की बात नहीं कर रहा हूँ।
जब आप फाइल सबमिट करवाते हो और साथ में अपना मेडिकल भी सबमिट करवा देते हो, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, और मोस्टली सब लोग साथ में सबमिट करवा भी देते हैं। अब बात कर लेते हैं किनको AIP नहीं आएगी। अगर आपने 15 दिसंबर से पहले फाइल सबमिट करवाई है और आपकी फ़ाइल कंप्लीट है, यानी जब IRCC वाले आपकी फ़ाइल उठाएंगे तब तक आपके बायोमेट्रिक्स हो चुके हों, आपने मेडिकल सबमिट करवाया हो, या आप मई इंटेक के लिए अप्लाई कर रहे हो, या आपने 15 दिसंबर के बाद फाइल सबमिट करवाई हो और फिर चाहे आपकी फ़ाइल कंप्लीट हो या इनकम्प्लीट हो, अगर आप इन सिचुएशंस में हैं तो आपको AIP नहीं आएगी, आपका रेगुलर प्रोसेस ही होगा।
अब बात कर लेते हैं कि किन स्टूडेंट्स को इससे फायदा होगा और किन को नुकसान होगा।
अब जब भी आपकी फ़ाइल IRCC वाले देखेंगे, अगर आपके बायोमेट्रिक्स पेंडिंग हुए तो आपकी एलिजिबिलिटी चेक करके आपको AIP भेजी जाएगी, बट अगर आपकी फ़ाइल कंप्लीट होगी तो आपको सीधा PPR की रिक्वेस्ट सेंड की जाएगी। अब नुकसान इसका यह है कि IRCC वाले खुद ही अपने लिए काम बढ़ा रहे हैं। पहले वो AIPs process करेंगे, देन सेकंड स्टेज प्रोसेस करेंगे, देन आपको पासपोर्ट सबमिशन की रिक्वेस्ट आएगी। तो इससे उनका काम भी बढ़ेगा और प्रोसेसिंग टाइम भी बढ़ेगा। बेनिफिट इसका सिर्फ उन स्टूडेंट्स को है जिनके कॉलेजेस वाले विदाउट PPR स्टडी परमिट या AIP online study start नहीं करने दे रहे हैं। मोस्टली सारे कॉलेजेस विदाउट PPR या AIP online study करने के लिए अलाउ कर रहे हैं स्टूडेंट्स को, बट कुछ ऐसे भी कॉलेजेस हैं जो विदाउट PPR या AIP online study start करने नहीं दे रहे हैं, जैसे कि मेरी यूनिवर्सिटी। मेरी यूनिवर्सिटी मैकमास्टर यूनिवर्सिटी भी स्टूडेंट्स को अलाउ नहीं कर रही है अगर उनके पास PPR या AIP नहीं है तो, जिसकी वजह से मुझे सितंबर में डेफर करवाना पड़ा। सो उनको अगर AIP time पर आ जाती है तो वो लोग ऑनलाइन स्टडी स्टार्ट कर पाएंगे। इसके अलावा और कोई भी स्टूडेंट को बेनिफिट नहीं होने वाला, क्योंकि AIP के बाद भी कुछ लोगों के वीज़ा रिफ्यूज़ल आए हैं और ये ऑफिशियली IRCC ने अपनी वेबसाइट पर लिखा है कि AIP का मतलब ये नहीं है कि आपको स्टडी परमिट मिलेगा ही मिलेगा, आपका वीज़ा रिफ्यूज़ भी हो सकता है। सो इसका कुछ फ़ायदा मुझे नज़र नहीं आ रहा है।
That's it for today's video. I hope आप सबको सारी इन्फॉर्मेशन समझ आ गई होगी। अगर स्टिल आपका कोई डाउट है तो आप मुझे Instagram पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।